अखबार की आड़ में लोगों को ब्लैकमेल कर करोड़ों रुपए की कमाई करने वाले जीतू सोनी को गुजरात से गिरफ्तार कर लिया गया है। हनी ट्रैप मामले में कई नेताओं और अधिकारियों के वीडियो सामने लाकर सुर्खियों में आए जीतू सोनी को गुजरात से गिरफ्तार किया गया। पिछले दिनों जीतू सोनी के भाई महेंद्र सोनी को भी क्राइम ब्रांच की टीम ने गुजरात से गिरफ्तार किया था। इंदौर के डी आई जी हरिनारायण चारी मिश्रा ने जीतू सोनी की गिरफ्तारी की पुष्टि की है।
फरार माफियाओं के विरुद्ध पुलिस के इस चल रहे बड़े अभियान में चौथी बड़ी सफलता मिली है। अगर हम पिछले दो सप्ताहों के जिक्र करें तो इसमें चौथी बड़ी गिरफ्तारी है। इस चौथी बड़ी गिरफ्तारी में आरोपी के विरुद्ध, जीतू सोनी के विरुद्ध लगभग डेढ़ लाख रुपए का लगभग इनाम घोषित है और साथ ही साथ लगभग पैंतालीस से ज़्यादा मामले हैं। इस पूरे मामले में पुलिस की टीमें लगातार कई जगहों पे काफ़ी सरगर्मी से तलाश कर रही थी, कई जगह छापेमारी की गई थी और पिछले लगभग एक महीनों की कड़ी कार्रवाई के बाद ये सफलता मिली है। आ, ये फरार आरोपी लगभग छः महीने से फरार था और इसकी पुलिस की टीमें लगातार सरगर्मी से तलाश कर रही थी। इस कड़ी में कई जगहों पे उस जो भी पैंतालीस से ज़्यादा मामले पंजीबद्ध हैं उन मामलों में गहराई से पूछताछ की जानी है। यहाँ यह उल्लेख करना आवश्यक होगा कि पिछले लगभग चार पाँच दिनों पूर्व एक बड़ी गिरफ्तारी हुई थी जिसमें इससे जुड़े व्यक्ति को पुलिस ने गिरफ्तार किया था। उससे कई महत्वपूर्ण जानकारियां मिली थी जो इस छुपने और कई जगहों पे रुकने के बारे में था। पुलिस ने उन महत्वपूर्ण जानकारियों और सुरागों के आधार पर अपनी कार्रवाई को तेज कर दिया था और फिलहाल जो सफलता मिली है उसी जानकारी के आधार पर मिली है।
जीतू सोनी को इंदौर लाने के बाद इंदौर पुलिस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। आई जी विवेक शर्मा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस बात की पूरी जानकारी दी कि कैसे इंदौर पुलिस ने गुजरात जाकर जीतू सोनी की गिरफ्तारी की है।
रेड के दौरान महेंद्र सोनी को, जिनके ऊपर दस हज़ार रुपये का इनाम था, उसको भी पकड़ पुलिस पकड़ने में सफल रही, जिसके बाद सारा ध्यान पैंतालीस से ऊपर मामलों में फरार डेढ़ लाख से ऊपर के इनामी जीतू उर्फ जीतेश जीतेश सोनी के गिरफ्तारी के लिए केंद्रित किया गया। अभी कुछ दिन पहले जो रेड में महेंद्र सोनी पकड़े गए थे, उसी समय जीतू सोनी वहां से भागने में सफल हुआ, परंतु पुलिस ने हिम्मत नहीं हारी और लगातार अपना ध्यान पहले की तरह केंद्रित रखा और हमारे हमारे द्वारा पुनः पूरी चीज़ को रिव्यू किया गया और टीमें अलग अलग जगह पे भेजी गई। आज सुबह हम लोग जीतू सोनी को पकड़ने में सफल हुए हैं। अमरेली ज़िले से गुजरात में इनको गिरफ्तार किया गया है। पुलिस के पास सूचना भी थी कि इनके पिताजी की पुण्यतिथि है और उसके अलावा हमारा दूसरे इंटेलिजेंस सोर्सेज से भी हमारे को इन्फॉर्मेशन वेरीफाई हुई। इनको पकड़ के यहाँ पर लाया गया है। अभी रिमांड ली जाएगी। पैंतालीस केसेस इनके अगेंस्ट हैं जिनमें कि अभी ये फ़रार थे और इसको अरेस्ट करने के बाद रिमांड के दौरान विभिन्न थानों के द्वारा जो विवेचनाएं की जाएंगी वो सही तरीके से हों, जो जो एविडेंस इनसे कलेक्ट करना है वो सही से कलेक्ट हो, बयान वगैरह सब चीज़ें जो भी रिकॉर्ड होनी है वो समय पर हों, जो बेल वगैरह की जो अपोजिशन की कार्रवाई है वो भी एक प्रोफेशनल तरीके से हो। इसके लिए एक एडिशनल एस पी के नेतृत्व में इन्वेस्टिगेशंस की प्रोग्रेस को सुपरवाइज़ करने के लिए एक टीम गठित की जा रही है।
आपको बता दें कि आरोप है कि जीतू सोनी इंदौर में कई गोरखधंधों को अंजाम दे रहा है, जिसमें होटल और डांस बार के संचालन से लेकर अवैध तरीके से फ्लैट और प्लॉट का कब्जा तक शामिल था। जीतू के साम्राज्य के बारे में पुलिस ने जब खुलासा किया तो इंदौर के लोग भी हैरान रह गए थे। उसके डांस बार पर छापेमारी की गई तो छिहत्तर लड़कियों को बाहर निकाला गया, जिन्हें अवैध तरीके से जीतू ने कैद कर रखा था। इंदौर से धर्मेंद्र कुमार शर्मा की रिपोर्ट, mp तक।